गुड मॉर्निंग दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सबके अपने YouTube channel Dear Guruji पर। सो गाइस, मुझे पता है कि हिंदी का जो लाइव टेस्ट है नाइट में होना था रात को 10 बजे कल, बट नहीं हो पाया। प्रॉब्लम आ गई थी, जो मेरा मोबाइल था जिसमें सारे डाटा पड़े हुए थे, सारा सब कुछ मैंने रिकॉर्ड करके रखा हुआ था, वो मोबाइल कहीं गिर गया, चोरी हो गया, कुछ आइडिया नहीं लग पा रहा, अभी तक तो नहीं लगा है उसका आइडिया। इसी वजह से कल जो क्लास है वो नहीं हो पाई थी, बट आज आप सबके लिए वही क्लास फिर, फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूँ। और यहाँ पर आज का जो क्लास है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। जी दोस्तों, यहाँ पर आज की क्लास में मैं आप सबके लिए हिंदी में जो आपका हिंदी और अंग्रेजी का जो अनुवाद आता है, ट्रांसलेशन वाला आता है, उससे मोस्ट इंपॉर्टेंट 40 क्वेश्चंस, इसके अलावा आपके और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 30 से 35 क्वेश्चन या 20 से 25 क्वेश्चन आपको वहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो पूरे वीडियो को अंत तक देखिएगा, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा सेशन होने वाला है। यहाँ से पक्के हैं, 2 से 3 क्वेश्चन आपको देखने को आपके एग्जाम में मिल सकते हैं, तो पूरे सेशन को अंत तक देखिएगा। स्टार्ट करेंगे क्लास को, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। मुझे पता है टाइमिंग कुछ ऐसी है, ज़्यादा लोग नहीं जुड़ पाएंगे, बट आप लोग का काम बनता है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पर जुड़ सकें। तो चलिए, रेडी हैं आप सभी लोग? चलिए, I hope आप सभी लोग रेडी होंगे। तो स्टार्ट करेंगे क्लास को। तो पहला क्वेश्चन आप सबके सामने ये रहा, पृष्ठांकन का अंग्रेजी अनुवाद क्या होगा? चलिए, पृष्ठांकन, जी हाँ बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो जल्दी जल्दी टेस्ट को ख़त्म करेंगे, ज़्यादा समय नहीं गंवाएंगे यहाँ पर। तो याद रखिएगा, एंडोर्समेंट होता है पृष्ठांकन का अंग्रेजी अनुवाद, तो ऑप्शन जो इसका डी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा अमेंडमेंट यहाँ पर दिया गया, इसका मतलब संशोधन होता है। क्या होता है सर? इसका मतलब होता है संशोधन। इसके अलावा यहाँ पर वेरिफिकेशन दिया गया है। वेरिफिकेशन शब्द के बारे में बात करते हैं तो इसका मतलब, वेरिफिकेशन की बात करते हैं तो इसका मतलब होता है सत्यापन। और बात करते हैं स्पेसिमन, इसका मतलब होता है प्रतिरूप। क्लियर है सर? चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर क्या कह रहा है कि एफिडेविट, इसका हिंदी अनुवाद क्या होगा? सबको पता होना चाहिए भाई, एफिडेविट आप लोग यूज करते हो जब भी कोई प्रॉब्लम आ जाती है या कहीं गलती से आप लोग मार्कशीट लगाना भूल जाते हो, तो वहाँ लोग आप लोग एफिडेविट का यूज करते हो। जी हाँ बिल्कुल सही जवाब आ रहा है। तो शपथ पत्र, तो जितने भी लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बोल रहे हैं, एफिडेविट का अंग्रेजी अनुवाद जो होता है, हिंदी अनुवाद, वो आपका शपथ पत्र होता है। क्लियर है? इसके अलावा यहाँ पर जो दिया गया है शब्द प्रस्ताव, प्रस्ताव की इंग्लिश क्या होती है? रिसोल्यूशन होता है। इसके अलावा समायोजन होता है एडजस्टमेंट, और विवरण का होता है डिस्क्रिप्शन। जैसे कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा पीडीएफ को डाउनलोड करने का, या मेरे अदर वीडियोस को और सेकंड चैनल को देखने का लिंक आपको वहां पर मिल जाएगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि वाक्य में प्रयुक्त लोकोक्ति का उचित शाब्दिक अर्थ क्या है। देखिए फ्रेश ब्लड, फ्रेश ब्लड का मतलब क्या होता है? जवाब दिए सभी लोग। तो यहाँ पर कुछ लोग बोल रहे हैं ताज़ा खून, नहीं भाई, फ्रेश ब्लड का जो मतलब होता है वो आपका नया खून होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट और कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, तो इसको इंपॉर्टेंट टिक करिएगा और नया खून यहाँ पर टिक करेंगे और बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन आपके यहाँ पर कह रहा है, इसका अंग्रेजी अनुवाद बताना है। अकॉर्डिंग टू बीजक cost works out at the market, बताइए According to the according to बीजक cost works out dot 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 at the market rate. जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है, तो याद रखिएगा इसका जो हिंदी अनुवाद हो जाएगा, जो लोग बी बोल रहे हैं कि बीजक के अनुसार बाजार दर के हिसाब से लागत डॉट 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 बैठती है, तो यहाँ पर जो लोग भी बी बोल रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। क्लियर है सर? चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पर। तो आपसे कह रहा है कि arrangements are being made to ensure timely submission of report. बताइए, arrangements are being made to ensure timely submission of report, बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो याद रखिएगा रिपोर्ट अपने समय, रिपोर्ट समय पर प्रस्तुत करने की व्यवस्था की जा रही है। तो जो लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। क्लियर है सर? चलिए क्वेश्चन नंबर छः की तरफ आते हैं। क्वेश्चन नंबर छः आपसे कह रहा है authorisation letter with specimen signature of the bearer. बताइए, authorisation letter with specimen signature of the bearer. जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टिक कर लीजिएगा इंपॉर्टेंट के रूप में। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वाहक के नमूना, वाहक के नमूना हस्ताक्षर वाला प्राधिकरण पत्र, प्राधिकार पत्र। तो जितने भी लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए टिक किए थे वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। चलिए सर आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, भावयुक्त शुद्ध अनुवाद करना है। I was overjoyed, I was overjoyed, इसका मतलब क्या होगा? चलिए ये तो सबको पता होना चाहिए, अभी हाल ही के कुछ पेपर्स में ये क्वेश्चन जो है पूछा गया था। ये यहाँ पर सम्मिलित अधीनस्थ टू लिखा गया है। इसके अलावा एक दो एग्जाम में और ये क्वेश्चन जो है पूछा गया, अभी हाल ही के साथ युवा कल्याण में पूछा गया था। तो बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, मेरा दिल बाग बाग हो गया। तो जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बोल रहे हैं मेरा दिल बाग बाग हो गया, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। क्लियर है सर? अगर यहाँ पर जैसे उल्लसित लिखा है, यहाँ पर अगर उल्लासित के स्थान पर उल्लसित होता है, जैसे उल्लिसित लिखा गया है इसके स्थान पर उल्लसित होता तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए भी करेक्ट हो सकता था। क्लियर है? चलिए यार, आप लोग इतना वीडियो को लाइक नहीं करते हो, गलत बात है। आपको लाइक करने में क्या आपका हाथ दर्द होता है? आप प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करते हो। चलो लाइक करो और शेयर तो ज़रूर करो। क्वेश्चन नंबर आपका आठ यहाँ पर कह रहा है, यदि हिंदी प्रश्नवाचक वाक्य का उत्तर हाँ या ना में दिया जा सके तो उसका अंग्रेजी अनुवाद करते समय वाक्य शुरू करते हैं। बताइए, हाँ या ना में अगर आप उत्तर दे सकते हो तो बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर आ रहा है। तो भैया जब भी किसी हिंदी प्रश्नवाचक वाक्य का उत्तर हाँ या ना में दिया जा सकता है तो उसका अंग्रेजी अनुवाद करते समय वाक्य जो होता है हमेशा, कुछ लोग यहाँ पर इंट्रोगेटिव बोल रहे हैं बट इंट्रोगेटिव गलत है भाई, यहाँ पर ऑक्सिलरी वर्ब होगा। अब मैं आपको इसको समझाता हूँ क्यों। देखिए जैसे आपने क्वेश्चन पूछा कि आ, हिंदी में नहीं, देखिए अंग्रेजी अनुवाद की बात कर रहे हैं ना, तो अंग्रेजी में अगर बोलते हैं, अगर आप कोई इंट्रोगेटिव, इंट्रोगेटिव होता है वाई, हु, ये सारे आपके जो होते हैं इंट्रोगेटिव होते हैं। तो मैं आपसे पूछता हूँ तुम क्यों बाज़ार जा रहे हो, तो क्या आप हाँ या ना में उत्तर दे सकते हो? नहीं दे सकते हो ना। लेकिन अगर मैंने आपसे पूछा क्वेश्चन कि क्या तुम बाज़ार जा रहे हो, क्या तुम बाज़ार जा रहे हो, तो आप इसका उत्तर दे सकते हो हाँ मैं बाज़ार जा रहा हूँ, हाँ मैं उत्तर दे सकते हो ना। तो यहाँ पर जो ये क्या आया है, जब आप इसका इंग्लिश में कन्वर्ट करोगे तो आप इसको ऑक्सिलरी वर्ब के रूप में कन्वर्ट करते हो। समझ में आ गया ना। जैसे इज़, जैसे यहाँ पर क्या तुम बाजार जा रहे हो, तो are you going to market, तो are you going to the market, तो आर जो है आपका एक ऑक्सिलरी वर्ब है। क्लियर है? तो ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा। तो ऑप्शन जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि agenda is sent herewith dot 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 के लिए हिंदी में होगा। बताइए सर, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है, तो याद रखिएगा इसका जो करेक्ट आंसर है क्या हो जाएगा इसका। दोस्तों अगर हम देखते हैं करेक्ट आंसर क्या होगा, बिल्कुल सही बात है भाई, कार्यसूची साथ भेजी जा रही है। तो जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। क्लियर है सर? क्लियर हो रहा है तो यार प्लीज़ अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार वीडियो को लाइक करते हुए चलो। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर दस पर। तो आपसे यहाँ पर कह रहा है कि as mentioned there rain dot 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 के लिए हिंदी में होगा। बताइए, जवाब दीजिए क्वेश्चन नंबर दस का सभी लोग। चलिए क्वेश्चन नंबर दस का जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है, तो बिल्कुल सही जवाब आ रहा है। तो यहाँ इसका जो शुद्ध हिंदी अनुवाद होगा वो हो जाएगा जैसा कि उल्ले-, उसमें उल्लेख किया गया है। तो जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बोल रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। चलिए सर आते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। तो यहाँ पर इसका अंग्रेजी अनुवाद का चयन करना है। हमारा सर्वोपरि कर्तव्य है देश की सेवा करना। हमारा सर्वोपरि कर्तव्य है देश की सेवा करना, यानी कि our foremost duty, ये तो बिल्कुल सही होगा our foremost duty, but यहाँ पर इन तीन दोनों में कौन सा करेक्ट होगा, सी और डी में देखो, our foremost duty is to serve the country या is to serving the country, तो सर्विंग नहीं होगा सर, यहाँ पर सर्व the country होगा। तो जितने लोग यहाँ पर सी ऑप्शन बोल रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर कह रहा है कि दिए गए विकल्पों में से उपरोक्त वाक्य के सही हिंदी अनुवाद का चयन करना है। A vulgar mind is one who would like to command instead of asking और रिक्वेस्टिंग, यानी कि वल्गर मतलब क्या होता है, अशिष्ट या दुष्ट। यहाँ पर क्या होगा, अशिष्ट होगा या दुष्ट होगा, तो अशिष्ट होगा, बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पर पहला या दूसरे में से कोई एक ऑप्शन होगा। तो देख लेते हैं, एक अशिष्ट व्यक्ति कुछ कहता नहीं आदेश देता है, और यहाँ पर दूसरा एक अशिष्ट व्यक्ति वह होता है जो कहने या प्रार्थना करने के अपेक्षा आदेश देने की इच्छा रखता है। तो बिल्कुल सही बात है। तो जो लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी गेस कर रहे हैं, टिक लगा रहे हैं, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पर। तो आपसे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है कि विद्यार्थियों को चाहिए कि पहले योग्य बने फिर राजनीति करें। बताइए, विद्यार्थियों को चाहिए कि पहले योग्य बने फिर राजनीति करें, इसका हिंदी अनुवाद क्या होगा, अंग्रेजी अनुवाद क्या होगा? चलिए इसका जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है, तो बिल्कुल सही बात है भाई। एक यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका क्या हो जाएगा भैया, student should be eligible before and then do politics, यानी कि पहले उनको एलिजिबल होना चाहिए, योग्य होना चाहिए, उसके बाद पॉलिटिक्स करना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर कह रहा है कि स्वतंत्र भारत का संपूर्ण दायित्व आज भारतीयों के ही हाथों में है। बताइए क्वेश्चन नंबर चौदह का जवाब दिए सर कि स्वतंत्र भारत का संपूर्ण दायित्व आज भारतीयों के ही हाथों में है। चौदह का जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है, तो बिल्कुल सही बात है सर। तो यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option number C, the entire obligation of independent India is in the hand of students only. तो जो लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह पर। तो क्वेश्चन नंबर सोलह आपसे कह रहा है कि भाई यदि सच्चे दिल से समाज के हित के लिए कार्य किया जाए तो समर्थन अवश्य मिलता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जवाब दीजिए। यदि सच्चे दिल से समाज के हित के लिए कार्य किया जाए तो समर्थन अवश्य मिलता है। चलिए जवाब देखिए आना शुरू हो गया है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है क्या हो जाएगा। चलिए बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, कुछ लोग बी बोल रहे हैं, तो देख लेते हैं बी वाला सही है कि नहीं। If true work is done for benefit of society then support is given, तो बिल्कुल सही बात है। तो ऑप्शन जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मुझे पता है आज का थोड़ा सा बोरिंग लेक्चर है, बोरिंग सेशन है, बट आप लोग थोड़ा सा इंजॉय करो क्योंकि इंपॉर्टेंट है आपके लिए। हाँ तो इंपॉर्टेंट है तो यार प्लीज़ अगर आपको मज़ा आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करते हुए चलिए चलिएगा। क्वेश्चन नंबर आपका सत्रह कह रहा है यहाँ पर कि भैया उद्योग तथा व्यवसाय में स्पर्धा होना स्वाभाविक है। उद्योग, उद्योग यानी कि आपका इंडस्ट्री, इंडस्ट्री हो गया और व्यवसाय यानी कि बिजनेस, तो बिजनेस और इंडस्ट्री आना है। तो देखिए यहाँ पर इंडस्ट्री बिजनेस, बिजनेस आ रहा है, इंडस्ट्री नहीं आ रहा, तो ये होगा नहीं। तो इन तीनों में देख लेते हैं। तो पहला क्या है, competition is in competition in industry and business is natural. तो अगर हम बात करते हैं पहला वाला ऑप्शन बिल्कुल सही लग रहा है, कंपटीशन जो आपका कंपटीशन है कहाँ पर, इंडस्ट्री में और बिजनेस में स्वाभाविक है। नेचुरल मतलब क्या होता है, स्वाभाविक है, प्राकृतिक है। तो ऑप्शन जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस पर। उन्नीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है, मुंह में थोड़े से हमारे अल्सर हो गए हैं यानी कि छाले हो गए हैं, इसी वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है बोलने में, तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। और मैं भी आज पूरा टेस्ट कंप्लीट भी ना कर पाऊँ, आज चालीस ही क्वेश्चन करेंगे, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। अब पहला उन्नीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि वैसे देखा जाए जो मोबाइल फ़ोन निश्चित रूप में वरदान है, वैसे देखा जाए जो मोबाइल फ़ोन निश्चित रूप में वरदान है, इसका इंग्लिश अनुवाद क्या होगा। उन्नीस का जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है, तो याद रखिएगा if we think about it the mobile phone is definitely a boon, यानी कि ए बून है, एक वरदान है। तो ऑप्शन जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सी बोल रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। देखिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर क्या आ रहा है कि सही विकल्प का चयन करना है आपको। क्वेश्चन नंबर बीस में सब भारतवासी एक होकर डट कर विपत्ति का सामना करते हैं। सब भारतवासी एक होकर डट कर विपत्ति का सामना करते हैं, तो इसका क्या होगा बताइए। 20 का जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो सब भारतवासी है ना, तो ऑल द इंडियंस होगा, तो ये तो सही बात है, तो सम इंडियंस तो गलत हो जाएगा। अब ऑल द इंडियंस एक होकर डट कर विपत्ति का सामना करते हैं, यानी कि एक होकर, तो एक होकर तो स्टैंड यूनाइटेड, स्टैंड यूनाइटेड इसमें है, तो सी वाला ऑप्शन कट गया। स्टैंड वाइनट यूनाइटेड विपत्ति का सामना करते हैं and face the good crisis होगा भाई। गुड क्राइसिस का मतलब क्या होता है भाई? गुड क्राइसिस का सामना तो हम लोग करते नहीं, फाइट क्राइसिस। जी हाँ, जो लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बोल रहे हैं वो लोग यहाँ पर करेक्ट है, सामना करते हैं ना, तो ऑप्शन नंबर जिसका सी है, बी है, वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस पर आते हैं। तो कह रहा है कि कुछ विदेशी पक्षियों के को सैर करने का बहुत शौक होता है, कुछ विदेशी पक्षियों को सैर करने का बहुत शौक होता है, इसका जवाब क्या होगा? चलिए 21 का जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो यहाँ पर some foreign birds are very fond of travelling, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए सर आते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पर। तो आपसे यहाँ पर 22 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि हमारे कलाकारों ने पत्थरों के द्वारा यह संदेश दिया, हमारे कलाकारों ने पत्थरों के द्वारा यह संदेश दिया, इसका अंग्रेजी अनुवाद क्या होगा? चलिए जवाब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा। हमारे कलाकारों ने यानी कि आवर आर्टिस्ट संदेश दिया, यानी कि गेव दिस मैसेज, किसके द्वारा भाई? थ्रू द पत्थर यानी कि स्टोन। तो our artist gave this message through the stone, तो ऑप्शन नंबर देखिए सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए सर आते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस पर। तो आपसे कह रहा है उसने एक मुकदमा दायर किया। देखिए मुकदमा दायर करने का मतलब क्या होता है भाई? मुकदमा दायर मतलब होता है फाइल्ड आ, मुकदमा मतलब होता है सूट, तो याद रखिएगा ही फाइल्ड आ सूट, तो उसने ऑप्शन जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया ना? कुछ लोग केस सोच रहे थे बट केस नहीं होता, ही he made a case in the court, ये सब नहीं होता है। मुकदमा दायर करने का मतलब होता है फाइल आ सूट, तो ऑप्शन जो इसका बी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका चौबीस कह रहा है उनके द्वारा अपना काम अब तक समाप्त नहीं किया गया है, उनके द्वारा अपना काम अब तक समाप्त नहीं किया गया है, इसका अनुवाद क्या होगा? चलिए क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए, उनके द्वारा अपना काम अब तक समाप्त नहीं किया गया, यानी कि इसको हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं कि their work has not yet been finished by them, यानी कि ये आपका एक पैसिव वॉइस में है, तो ऑप्शन जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, their work has not yet been finished by them. चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर क्या कह रहा है कि भाई इसको हिंदी में अनुवादित करना है कि hearing hiring of accommodation on proposed terms not approved. बताइए हायरिंग, हायरिंग मतलब क्या होता है भाई? हायरिंग मतलब क्या होता है सर? प्रस्तावित शर्तों पर स्थान किराए पर लेने का अनुमोदन नहीं मिला। तो यहाँ पर देखा जाए तो ऑप्शन जो इसका बी है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो जो लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। क्लियर है सर? चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर देखिए कह रहा है कि Gopal ought to be ashamed of himself for such conduct, इसका हिंदी अनुवाद क्या होगा? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बताइए। Gopal ought to be ashamed of himself for such conduct. Question number 26 का जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका क्या हो जाएगा सर? गोपाल को अपने इस आचरण पर स्वयं लज्जित होना चाहिए। आउट टू बी असेम्ड यानी कि स्वयं लज्जित होना, ऑफ हिमसेल्फ स्वयं लज्जित होना चाहिए। तो ऑप्शन जो इसका डी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका 27 कह रहा है grass on other side always looks greener, इसका हिंदी अर्थ क्या है? Grass on other side always looks greener, यानी कि भैया जो इसका अगर वैसे हिंदी अनुवाद देखें तो इसका मतलब होता है कि जो घास होता है दूसरी साइड से हमेशा क्या होता है, ग्रीनरी दिखाई पड़ता है। तो याद रखिएगा दूर के जो ठोल होते हैं वो सुहावने होते हैं। कुछ लोग जवाब दे रहे हैं तो बिल्कुल सही बात है भाई। तो ऑप्शन जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए क्या कह रहा है। कह रहा है कि शिक्षा मनुष्य की, मनुष्य जीवन की नींव है। शिक्षा जो है मनुष्य जीवन की नींव है, इसका सही अनुवाद क्या होगा? शिक्षा जो है मनुष्य जीवन की नींव है। तो 28 का जो करेक्ट आंसर है वो यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो याद रखिएगा इसका जो करेक्ट आंसर है आपका हो जाएगा education is the foundation of our life. चलिए बिल्कुल सही बात है भाई। ऑप्शन नंबर जो लोग यहाँ पर बोल रहे हैं ए बी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 29 पर। तो drowning man catches a straw, ये तो बहुत आसान है, इसका जवाब तो सभी लोग दे सकते हैं, फेमस भी है, आसान भी है। तो इसका जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो drowning man catches a straw यानी कि डूबते को तिनके का सहारा। तो यहाँ पर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी जवाब दे रहे हैं तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है सर? चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन आपका देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि the teacher was a man of fearless spirit. बताइए जो टीचर होता है वो क्या होता है, बताइए। फियरलेस स्पिरिट, तो यहाँ पर देखा जाए तो बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर आना शुरू हो गया है। जो टीचर होता है वो क्या होता है, शिक्षक एक निर्भीक व्यक्ति होता है, ये थे शिक्षक जो थे निर्भीक व्यक्ति थे, थे क्यों लगाए, क्योंकि यहाँ पर वाज लग गया है। तो ऑप्शन जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए सर आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि the magistrate ordered an inquiry, the magistrate ordered an inquiry, इसका क्या होगा बताइए। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका जो 32 है इसका जवाब आना शुरू हो गया है। तो बिल्कुल सही बात है, जो मजिस्ट्रेट ने जांच के लिए आदेश दिया, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको इंपॉर्टेंट टिक कर लो। ये क्वेश्चन आपका मे भी आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ। तो मजिस्ट्रेट ने जांच के लिए आदेश दिया। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 33 पर। तो टेस्टिमोनियल का हिंदी अनुवाद क्या होगा बताइए। टेस्टिमोनियल का हिंदी अनुवाद क्या होगा?
चलिए क्वेश्चन नंबर आपका जो भी है थर्टी थ्री, इसका जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। चलिए थर्टी थ्री का जो करेक्ट आंसर है क्या हो जाएगा सर? टेस्टिमोनियल का मतलब होता है प्रमाण पत्र। तो जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बोल रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। I know कि थोड़ी सी एनर्जी डाउन है, बट आप लोग थोड़ा सा लाइक करो, मोटिवेट करो मुझे, जो मेरे प्रॉब्लम्स है वो सही हो जाएंगी। आज शाम तक सब कुछ कवर कर लूँगा मैं, कोई टेंशन नहीं है। और शाम वाला टेस्ट धमाकेदार होगा, टेंशन मत लीजिएगा। शाम को मैं सौ क्वेश्चन लेकर के आऊँगा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है अधिसूचना का अंग्रेजी अनुवाद क्या है? अधिसूचना का अंग्रेजी अनुवाद क्या हो जाएगा? जी हाँ, बिल्कुल सही बात है भाई, नोटिफिकेशन। जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो आपके मोबाइल में जो नोटिफिकेशन आता है वो होता है अधिसूचना का अंग्रेजी अनुवाद। तो ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस पर। तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस कह रहा है कि अमेंडमेंट के सटीक हिंदी अनुवाद क्या है? अमेंडमेंट का सटीक हिंदी अनुवाद क्या है बताइए। तो थर्टी फाइव का जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो अगर हम बात करते हैं अमेंडमेंट के बारे में, तो अमेंडमेंट का जो सटीक हिंदी अनुवाद है वो आपका क्या हो जाएगा सर? ऑप्शन नंबर जो यहाँ पर बी है वो करेक्ट हो जाएगा, संशोधन। तो जो लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बोल रहे हैं संशोधन, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। चलिए सर आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मामला अभी भी विचाराधीन है, इसका अंग्रेजी अनुवाद क्या होगा? मामला अभी भी विचाराधीन है। चलिए थर्टी सिक्स का जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है क्या हो जाएगा भाई? The matter is still under consideration. तो यहाँ पर जो लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बोल रहे हैं, क्योंकि अभी भी बोला है तो is still हो जाएगा, तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए सर आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि एप्लीकेशन may be rejected, application may be rejected, इस वाक्य का उचित हिंदी अनुवाद क्या होगा बताइए सर। थर्टी सेवन का जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो आवेदन अस्वीकार किया जा सकता है। तो जो लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी बोल रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं, आवेदन जो है अस्वीकार किया जा सकता है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है कि प्राधिकारी के लिए सटीक अंग्रेजी शब्द क्या होगा? प्राधिकारी के लिए सटीक अंग्रेजी शब्द क्या होगा बताइए। थर्टी एट का जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो बिल्कुल सही बात है भाई, अथॉरिटी, अथॉरिटी का जो हिंदी होता है वो प्राधिकारी होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो इसका बी है करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर ऑफिसर मतलब होता है अधिकारी, और लॉर्ड मतलब आपको पता ही है क्या होता है। इसके अलावा यहाँ पर प्रोपराइटर है, प्रोपराइटर मतलब होता है स्वामी। तो लॉर्ड मतलब स्वामी मत कहिएगा, प्रोपराइटर मतलब होता है स्वामी। और लॉर्ड तो आपके अलग अलग होते हैं, लैंड लॉर्ड अलग हो गया, एक भगवान वाले लॉर्ड होते हैं, तो वो तो डिपेंड करता है कहाँ पर पूछा गया है। थर्टी नाइन आखिरी क्वेश्चन है, जवाब दिए सभी लोग। ऑर्डर के लिए सटीक हिंदी शब्द क्या है?
ऑर्डर के लिए सटीक हिंदी शब्द क्या है? चलिए थर्टी नाइन का जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो थर्टी नाइन का दोस्तों करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? आदेश। तो जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बोल रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हैं। क्लियर है सर? तो आदेश यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सो गाइज़ ये रहे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मुझे पता है कि मैंने टेस्ट आज जो है जल्दी ख़त्म कर दिया, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है बोलने में, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। मैं यहाँ तक बोला, वो भी मैं कैसे बोला मुझे ही पता है। देखिए एनर्जी की कमी नहीं है, बस थोड़ा सा मुंह में छाले हो गए हैं तो बार बार वो दांत से टच हो रहा है, तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, बट अभी कवर कर लूँगा, कुछ ना कुछ दवाई ले लूँगा मैं उसके लिए। और जो भी चीज़ें हैं रात को आपको कवर होंगी, रात को आज जो भी यहाँ पर क्वेश्चन बच रहे हैं वो मैं आपको नाइट में करवा दूँगा, और डे में भी एक दो वीडियो आपको देखने को मिल ही जाएंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो यार वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, जितने भी आपके साथीगण हो, जितने भी आपके दोस्त हों, सबके साथ शेयर करना मत भूलिएगा। बस यही आशा करता हूँ कि आप लोग ऐसे ही सपोर्ट, ऐसे ही प्यार बनाए रहेंगे, तो आप सबसे मिलते रहेंगे, आप सबके लिए ऐसे ही वीडियोज़ लेकर के आते रहेंगे। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में।